देखिए निश्चित रूप से कारिकरताओं की जीत है, हमारे नेत्रित्व की जीत है और नेत्रित्व ने जिस हिसाब से कारिकरताओं का मारदर्शन किया, कारिकरताओं ने दिन रात एक करके और इस कुशाशन की भुपेज बगेल सरकार को इसके लगबग सारे मंत्रियों के साथ उखाण फेका कारेकरताओं को और नेत्रितों को बधाई है दूसरी बात मैं आपको कहना चाहता हूँ कि 36 गड़ में जो एक बड़ी पीड़ा थी जो हम समझ नहीं पा या कॉंग्रेस नहीं समझ पा रही थी जिसे बार बार राजिन भईया उसको स्विकार भी कर रहे है कि 36 गड़ में अगर सत्ता की चाबी आती है तो सरगूजा संभाग और बस्तर संभाग से और लगातार ये लोग वहाँ धर्मांतन को प्रश्रे दे रहे थे लगातार ये सनातन धर्म का वहाँ पर विरोध कर रहे थे आप देखे धर्मांतन के बारे में अगर भाजपा ने कोई सवाल उठाया तो हमारे जीले के अद्धश को जेल पर डाल दिया उसके बाद रास्त्री सुरक्षा कानून वहाँ लगा दिया अरे भाई जाकर इस पोप से मिलते हैं मैं फिरसे कहा रहाँ हम να Christian के विरोधी है ना Islam के विरोधी है पर अगर सनातन पर कोई धर्म आकरमन करता है तो उसका विरोध होगा मतांत्रण करने का विरोध होगा तो लगातार इन चीजों पर आप देखें मुझे दुख हुआ जब राजेन भाईया जैसे वरिष्ट नेता ने ये बात कही कि इन्हों ने लगातार वो जो हमारे इश्वर्ट साहू और भुनेश्वर्ट साहू की जो हत्या कर दी गई और उसमें सिर्फ आठ लोगों को गिरिफतार किया जबकि इश्वर्ट साहू ने 42 लोगों का नाम जद F.I.R की थी और उसे कहां कि ये संप्रदाइक्ता का खेल हुआ अरे वो नौ जोवान की हत्या हो गई लौ जिहाद के कारण हो गई और आप तुष्टी करण करें मुझे भी दुख है कि वाँ दो मुसल्मान भाई मारे गए हमने मांग की दी कि भुपेज बगेल सरकार उनको भी